Welcome student, Rastogi online coaching classes में आपका स्वागत है। आज क्लास ग्यारह के भौतिक विज्ञान चैप्टर तीन सरल रेखा में गति के बारे में अध्ययन करेंगे। इस भाग में गति के महत्वपूर्ण कुछ विशेष नियम जानेंगे। इसके पहले दो नियम जान चुके हैं, यदि उस वीडियो को नहीं देखे होंगे तो प्लेलिस्ट में जाकर के उस वीडियो को देख सकते हैं। तो यह प्रतिदिन सात बजे लाइव क्लास चलता है, तो इस लाइव क्लास में सभी स्टूडेंट क्लास ग्यारह के जुड़ते चलिए और मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन घंटी को ऑप्शन को ओके कर लीजिए, जिससे कोई भी वीडियो को अपलोड किया जाए तो उसका मैसेज आपके पास तुरंत पहुंच जाए। तो आज हम लोग पढ़ेंगे गति के संबंधित कुछ नियम में। पहला आज जानेंगे, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो गति का कौन सा नियम में क्या परिवर्तन होता है, नियम क्या बदलाव होता है, इसके बारे में अध्ययन करेंगे। तो नीचे लिखेंगे, यदि कोई वस्तु, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में, विराम अवस्था में, विराम अवस्था में है तो प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग, वेग का मान, का मान शून्य, शून्य होता है। इसका अर्थ यह है, यदि कोई वस्तु विराम अवस्था में है तो प्रारंभिक वेग का मान क्या होता है, शून्य होता है। तो गति का प्रथम समीकरण, द्वितीय समीकरण और तृतीय समीकरण तब क्या-क्या बनता है। तो यहाँ लिख देंगे, प्रारंभिक वेग को किससे प्रदर्शित करते हैं, तो यू से प्रदर्शित करते हैं। तो यू बराबर क्या होगा, जीरो होगा, जब कोई वस्तु किस अवस्था में है, विराम अवस्था में है। अब यहाँ लिखेंगे गति का प्रथम समीकरण, तो गति का प्रथम समीकरण, तो गति का प्रथम समीकरण होता है v बराबर u plus A T होता है। तो गति का प्रथम समीकरण में अब यहाँ u का मान जो है जीरो रखना है, क्योंकि ये वस्तु किस अवस्था में है? विराम अवस्था में है। तो अब यहाँ लिखेंगे v बराबर u का मान जीरो प्लस ए टी। अब इस जीरो को छोड़ देंगे तब क्या हो जाएगा? अब v बराबर v बराबर ए टी। तो यह गति का कौन समीकरण आ गया? प्रथम समीकरण आ गया। यह कब लागू होगा? जब कोई वस्तु किस अवस्था में हो? विराम अवस्था में है, तो यह v बराबर ए टी गति का प्रथम समीकरण होगा। अब जानेंगे गति का द्वितीय समीकरण। अब यहाँ लिखेंगे गति का द्वितीय समीकरण। अब गति का द्वितीय समीकरण, तो द्वितीय समीकरण का सूत्र क्या होता है? यस बराबर यस बराबर U T plus half A T का स्क्वायर। अब यहाँ जो है u के जगह पर शून्य रखेंगे, क्योंकि वस्तु किस अवस्था में है? विराम अवस्था में है। तो यस बराबर जीरो गुणे टी प्लस एक बटा दो ए टी का स्क्वायर। अब यस बराबर जीरो में टी के गुणा करेंगे तो जीरो प्लस एक बटा दो ए टी का स्क्वायर, जीरो को छोड़ देंगे, यस बराबर एक बटा दो ए टी का स्क्वायर। तो ये गति का कौन सा समीकरण आ गया? द्वितीय समीकरण है। कब ये लागू होगा? जब ये वस्तु किस अवस्था में हो? विराम अवस्था में है, तो यह गति का द्वितीय समीकरण है। अब अब जानेंगे गति का तृतीय समीकरण। गति का तृतीय समीकरण का तृतीय समीकरण, तो गति का तृतीय समीकरण क्या होता है? तो गति का तृतीय समीकरण भी स्क्वायर बराबर U square plus two A S. यह गति का कौन समीकरण है? तृतीय समीकरण है। अब इसके नीचे लिखेंगे भी स्क्वायर बराबर भी स्क्वायर बराबर, अब यू का मान क्या रखेंगे यहाँ पर? तो यू का मान जीरो रखेंगे, क्योंकि विराम अवस्था में है तो इसलिए सूत्र का निगमन हो रहा है, तो टू ए एस है। तो अब यू इसकी जगह पे क्या लिख देंगे, जीरो। क्यों लिखेंगे, क्योंकि ऊपर देख लीजिए ये लिखा गया है वस्तु किस अवस्था में हो, विराम अवस्था में है, इसलिए यू बराबर क्या रखना है, जीरो रखना है। अब यहाँ जो है जीरो रख दिए, जीरो का वर्ग क्या होता है, तो जीरो होता है, तो भी स्क्वायर बराबर अभी लिखेंगे zero plus two A S, उसके बाद इस जीरो को छोड़ देंगे। अब क्या हो जाएगा, भी स्क्वायर बराबर टू ए एस। तो यह गति का कौन समीकरण आ गया, गति का तृतीय समीकरण है, किस अवस्था में, विराम अवस्था में है। तो समझ में आ गया होगा। इस लाइव क्लास में आप लोग जुड़ते रहिए, अपने दोस्तों को बताइए कि सात बजे लाइव क्लास physics का चलता है। इसमें आप लोग सभी अपने दोस्तों, अपने जितने भी आपके साथ में रहने वाले स्टूडेंट हैं, आप लोग उन लोगों से बताइए कि सात बजे लाइव क्लास physics का चलता है और इस क्लास में जुड़ें और एक बढ़िया सा नोट्स बना लें। तो अब हम लोग पढ़ेंगे आगे। अब दूसरा जो नियम आज का पढ़ेंगे गति के संबंधी, यदि वस्तु एक समान वेग में हो, यदि वस्तु क्या है, एक समान वेग में हो तो गति का नियम क्या बनता है। अब यहाँ नीचे लिखेंगे, यदि, यदि कोई वस्तु, यदि कोई वस्तु एक समान, एक समान वेग से, एक समान वेग से चल रही है, चल रही है तो त्वरण, त्वरण ए का मान, ए का मान शून्य होता है। ए का मान क्या होता है, शून्य होता है। तो ए का मान क्या होता है, शून्य होता है। तो ध्यान देंगे, जब वस्तु जब एक समान चाल से या एक समान वेग से जब चलती हैं तो हमारा त्वरण का मान क्या होता है, शून्य होता है। इसका अर्थ यह है कि ए का मान जो है जीरो होगा। कब जीरो होगा, जब वस्तु एक समान वेग, वेग से चलती है तो ए का मान शून्य होता है। अब यहाँ लिखेंगे गति का प्रथम समीकरण, गति का प्रथम समीकरण। तो गति का प्रथम समीकरण क्या होता है? तो गति का प्रथम समीकरण पढ़े हैं, v बराबर u प्लस ए टी होता है। अब यहाँ जो मान भरेंगे, अब v बराबर u प्लस ए का मान क्या है? जीरो गुणे टी, क्योंकि इसके बीच में गुणा है। तो अब किसका मान भरे हैं? ए का मान भरे हैं, और ए का मान इसमें कहाँ क्या लिखेंगे? ए का मान क्या है? जीरो है। इसने ए का मान क्या रख दिए? शून्य। शून्य में अब जीरो का टी का गुणा करेंगे, क्या बनेगा? V बराबर u प्लस जीरो, जीरो को छोड़ देंगे। अब क्या बचेगा? V बराबर u। इसका मतलब यह हो गया कि जो अंतिम वेग है प्रारंभिक वेग के क्या हो गया? बराबर हो गया। कब बराबर होगा? जब वस्तु एक समान वेग से चलता है तो अंतिम वेग प्रारंभिक वेग के क्या होता है? बराबर होता है। अब हम समझेंगे गति का द्वितीय समीकरण। अब यहाँ नीचे लिखेंगे गति का द्वितीय समीकरण। तो गति का द्वितीय समीकरण, तो द्वितीय समीकरण क्या होता है? यस बराबर, यस बराबर होता है यू टी प्लस एक बटा दो ए टी का स्क्वायर होता है। यह गति का कौन समीकरण है? द्वितीय समीकरण है। अब यहाँ लिखेंगे अगला लाइन, यस बराबर U T plus half A का मान क्या है? जीरो गुणे टी स्क्वायर। ये जीरो क्यों रखेंगे? क्योंकि वस्तु एक समान वेग से जब चलता है तो ए का मान क्या होता है? जीरो होता है। अब यस बराबर यू टी प्लस, अब ये जीरो का गुणा इस सब में करेंगे, एक बटा दो में टी स्क्वायर में करेंगे तो उसका मान क्या होगा? जीरो होगा। जीरो को छोड़ देंगे। अब अब यस बराबर क्या हो जाएगा? यू टी। तो यस बराबर कितने के बराबर आ गया? यस यू टी के क्या है? बराबर है। कब ये बराबर होगा? जब वस्तु एक समान वेग से चलेगा तो यस बराबर क्या होता है? यू टी होता है। अब समझेंगे गति का तृतीय समीकरण। अब यहाँ लिखेंगे गति का तृतीय समीकरण। तो गति का तृतीय समीकरण, तो गति का तृतीय समीकरण क्या होता है? तो ये सूत्र होता है भी स्क्वायर बराबर U square plus two A S.
अब यहाँ लिखेंगे ए का मान जीरो, we square बराबर u square plus two A का मान जीरो गुणे यस। एक समान वेग में है इसलिए ए का मान क्या होगा, जीरो। तो we square बराबर you square plus, इसमें गुणा करेंगे तो जीरो हो जाएगा, जीरो को छोड़ देंगे, we square बराबर you square. यह गति का कौन समीकरण आ गया, गति का तृतीय समीकरण का यह मान आया। और कब ये लागू होगा, जब जब वस्तु एक समान वेग से चलता है तो we square पर क्या होता है, you square होता है। तो अभी दो नियम समझ में आ गया, एक नियम और समझेंगे आज। अब तीसरा नियम है, यदि कोई वस्तु मुक्त अवस्था में हो तो, यदि कोई वस्तु किस अवस्था में हो, मुक्त अवस्था में हो तो गति का नियम क्या-क्या परिवर्तन होता है, इसके बारे में जानकारी रखेंगे तीसरा नियम में। तो यहाँ नीचे लिखेंगे, यदि कोई वस्तु, यदि कोई वस्तु, कोई वस्तु मुक्त अवस्था में, मुक्त अवस्था को स्वतंत्र अवस्था भी कहा जाता है, तो ध्यान दीजिएगा मुक्त अवस्था को कौन अवस्था, स्वतंत्र अवस्था भी कहा जाता है। तो मुक्त अवस्था से ऊपर से, या देखेंगे ऊपर से, ऊपर से नीचे की ओर, नीचे की ओर गिराया जाता है, गिराया जाता है, गिराया जाता है तो प्रारंभिक वेग, प्रारंभिक वेग का मान, का मान शून्य होता है, शून्य होता है। तो यदि कोई वस्तु जब मुक्त अवस्था मतलब ऊपर से नीचे की ओर जब गिराया जाता है तो प्रारंभिक वेग का मान क्या होता है, शून्य होता है। तो इसका गति का अब यहाँ लिख देंगे आप पहले u बराबर जीरो। अब यहाँ प्रारंभिक वेग को u से प्रदर्शित करते हैं और u का मान क्या हो गया, जीरो हो गया। अब यहाँ जो है गति का आप लिखेंगे प्रथम समीकरण, तो गति का प्रथम समीकरण, प्रथम समीकरण। तो गति का प्रथम समीकरण क्या होता है? तो गति का प्रथम समीकरण, ये वस्तु कहाँ से आ रहा है? वस्तु ऊपर से जब नीचे आता है तो इसका सूत्र होता है गति का प्रथम समीकरण v बराबर u plus जी टी होता है। जब वस्तु ऊपर से नीचे आता है या नीचे से ऊपर जाता है तो त्वरण a के स्थान पर g का प्रयोग किया जाता है। तो अब यहाँ पे जो है u का मान क्या रखेंगे? जीरो रखेंगे। अब यहाँ दूसरे लाइन में लिखेंगे v बराबर जीरो प्लस जी टी। अब हम v बराबर जीरो को छोड़ देंगे, अब बन गया जी टी। तो v बराबर एक आ गया, प्रथम समीकरण आ गया। V बराबर क्या होता है? जी टी। यह कब लागू होगा? यदि कोई वस्तु किस अवस्था से मुक्त अवस्था में हो तो v का सूत्र क्या होता है? जी टी हो गया। अब हम जानेंगे गति का द्वितीय समीकरण। अब यहाँ लिखेंगे गति का द्वितीय समीकरण, गति का द्वितीय समीकरण। तो गति का द्वितीय समीकरण क्या होता है? गति का द्वितीय समीकरण तो यस बराबर होता है, यस बराबर यू टी प्लस यस नहीं होता है, यहाँ एच होता है। याद रखिएगा यस के जगह पे एच का प्रयोग किया जाता है। यदि कोई वस्तु ऊपर से नीचे आता है तो एच बराबर यू टी प्लस हाफ माने एक बटा दो जी टी का स्क्वायर। अब दूसरे लाइन में लिखेंगे एच बराबर यू का मान क्या भरना है? जीरो गुणे टी प्लस एक बटा दो जी टी का स्क्वायर। अब जीरो का गुणा जब टी में कर देंगे तो एच बराबर क्या हो जाएगा? एच बराबर जीरो में गुणा होगा तो क्या हो जाएगा? जीरो प्लस एक बटा दो जी टी का स्क्वायर। जीरो को छोड़ देंगे। अब एच बराबर क्या आ गया? एक बटा दो जी टी का स्क्वायर। तो समझ में आ गया होगा कि एच बराबर एक बटा दो जी टी का स्क्वायर कब लागू होगा? जब कोई वस्तु मुक्त अवस्था से गिरता है तो गति का कौन सा समीकरण हो गया? द्वितीय समीकरण। यह सब कंपटीशन में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, यह कंपटीशन का चल रहा है, लेकिन यह क्लास ग्यारह में भी बहुत महत्वपूर्ण है। अब हम जानेंगे गति का तृतीय समीकरण। अब यहाँ लिखेंगे गति का तृतीय समीकरण, गति का तृतीय समीकरण। तो तृतीय समीकरण क्या होता है? तृतीय समीकरण होता है भी स्क्वायर बराबर U square plus two G H होता है। यह गति का कौन सा समीकरण है? तृतीय समीकरण है। अब यहाँ पे जो है भी स्क्वायर बराबर यहाँ का रखेंगे जीरो का वर्ग रखेंगे प्लस टू जी एच। अब अगला लाइन जो है भी स्क्वायर बराबर जीरो का वर्ग जीरो होता है प्लस टू जी एच। अब इस जीरो को छोड़ देंगे, और जब जीरो को छोड़ देंगे तो क्या बचेगा? भी स्क्वायर बराबर टू जी एच। यह कौन समीकरण आ गया? गति का तृतीय समीकरण आ गया। यदि कोई वस्तु किस अवस्था में हो, विराम अवस्था में नहीं, किस अवस्था में? मुक्त अवस्था में गिराया जाता है। ऊपर से जब नीचे की ओर गिराया जाता है तो यह सूत्र बना भी स्क्वायर बराबर टू जी एच।